मेरा नाम ज्योति है। पिछले साल ही मेरी शादी हुई है। मैं मायके में ही करवा चौथ का व्रत कर रही थी क्योंकि मेरी माँ हॉस्पिटल में भर्ती थी। मुझसे छोटी बहन है जिसका नाम है नीतू। यह मेरा पहला करवा चौथ का व्रत है। मैं अपने पति की लंबी उम्र के लिए और परिवार में शांति हो इसके लिए मैं यह व्रत रखी थी। दिन भर में व्रत रखे खूब सजी समरी ब्यूटी पार्लर गई ताकि पति को पसंद आए और मेरी आज फिर से सुहागरात में हुआ भी सब कुछ ठीक था। चांद निकल आया। चांद को मैंने जल्दी छलनी से मैंने पति के चेहरे को देखी। उन्होंने मुझे पानी पिलाया और व्रत की समाप्ति हुई। इस दिन के लिए मैंने अपने गुफा के बाल को अच्छी तरीके से साफ थी ताकि आज की रात यादों की रात रहे। मैं अपने पति को मैं खुश करना चाहती थी, इसलिए जितना हो सका इतना अच्छे से तैयार हुई। नए ब्रा और पेंटी खरीदी, वह भी नए स्टाइल में। खाना पीना खाकर हम दोनों सोने चले गए। मेरी बहन दूसरे कमरे में टीवी देखने लगी। मेरा पति मुझसे बहुत प्यार करता है, आज के लिए भी मेरे लिए गिफ्ट लाए। वह सुबह से ही बोल रहे थे कि आज मैं तुमको छोड़ दूंगा नहीं, आज तो मुझे रोकना नहीं, आज मैं जैसे करना चाहूंगा करने देना मेरे को। आज यह मत कहना कि पीछे से नहीं दूंगी, आज यह मत कहना, ऐसे मत करो, आज मुझे खुला छूट दे देना। और मैं यही सब सोचकर खुला छूट देने के लिए मैं खूब अपने आप पर खर्च किया, खूबसूरत बना ताकि रात को रंगीन बना सके। मैं तो खूबसूरत लग ही रही थी। दरवाज़ा बंद होते ही पति मेरे ऊपर टूट पड़े, गोरे गोरे गाल चूमने लगे, लंबे लंबे बाल को सहलाने लगे। उन्होंने मेरी साड़ियां बड़े प्यार से खुली, जैसा कि उन्होंने मुझे पहली रात में खोला। अब मैं पेटीकोट और ब्लाउज पर आ गई थी। उनकी निगाहें बड़ी कातिल, वह मुझे घूर के देख रहे थे नीचे से ऊपर तक। ऐसा लग रहा था वह हमें आज खाएंगे, चाट जाएंगे। और हुआ भी ऐसा। उन्होंने तुरंत ही ब्लाउज खोल दिया, ब्रा के हुक खोल दिया, मेरे दोनों संतरे बाहर आ गई। मेरे दोनों संतरे क्रिकेट के बॉल की तरह टाइट हैं। दबाने लगे, संतरे को पिने लगे। मेरी आह निकल रही थी। मैं काफी ज्यादा कामुक हो गई थी। मैं बेड पर लेट गई। उन्होंने मेरे खोल दिया, मेरी को भी उतार दिया और फिर मेरी गुफा चाटने लगे। मेरे होठ लाल लाल थे, खूब सजी हुई थी। ऐसा लग रहा था कि बस सुहागरात ही है। उसके बाद उन्होंने मुझे काफी गर्म कर दिया। मैं भी कोई कसर नहीं छोड़ी, उनके नागराज को खूब चूसा, उनको खूब गर्म किया और फिर क्या था दोस्तों, वो मुझे ठोकने लगे। मेरे कमरे से आ आ की आवाज़ निकल रही थी। माँ तो ऊपर के फ्लोर पर थी, पर मेरी बहन मेरे कमरे के बगल में थी, पर मैं बिना किसी के परवाह किए मैं थुकवाने लगी। मुझे कभी नीचे से कभी ऊपर करके कभी घोड़ी बनाकर खूब ठोका। मैं काफी थक गई थी और फिर दोनों थोड़े देर में ढेर हो गए। दोनों लेटे रहे और मुझे हल्की हल्की नींद आ रही थी। तभी मेरे पति बाहर गए, बोले अभी बाथरूम से आ रहा हूँ। मेरी आंखें बंद हो गई थी और मैं सो गई थी। रात के करीब दो बजे चीखने की आवाज़ आई, देखी तो मेरे पति बेड पर नहीं थे। मैं अपने संतरे पर दुपट्टा रखी, नीचे पेटीकोट डाली और बरामदे पर गई तो आ आह की आवाज़ आ रही थी वो मेरी बहन के कमरे से। झांक कर देखा तो सन्न रह गई। मेरे पति नीचे है और वो ऊपर उछल उछल कर ठुकवा रही थी। उसके लंबे बाल बिखरे थे, गोल गोल चूचियां झटके दे दे कर हिल रही थी। उसकी गुफा हिल रही थी, साली गजब की लग रही थी। दोस्तों, आज मैं साक्षात सनी लियोनी देखी थी, वैसे ही लग रही थी। मुझे गुस्सा नहीं आया, मुझे लगा क्यों ना दोनों बहन मिलकर इसका आनंद ले। और फिर मैं अपना दुपट्टा फेंकी, पेटीकोटी खोली और अंदर चली गई। वो दोनों हड़बड़ा गए। मैं बोली रिलैक्स चलता है। मेरे पति बोले भगवान सबको तुम जैसी पत्नी दे। और मेरी बहन भी बोली हाँ दीदी, ऐसी दीदी तो नसीब वालों को ही मिलता है। और मैं अपने बहन के संतरे को पीने लगी। मैं अपनी संतरे उसके में रगड़ने लगी। जब मेरे पति मेरी बहन को ठोक रहे थे तब मैं अपने पति के मुंह पर अपनी गुफा रख चटवा रही थी। हम दोनों बहन एक दूसरे के चूचियों को पी रहे थे, किश कर रहे थे। मेरे पति नीचे और मेरी बहन नागराज पर और मैं उनके मुंह पर। गजब का माजरा था। दोस्तों, सच बताऊं तो इसको कहते हैं करवा चौथ। मेरी भी ठुकाई, मेरी बहन की भी ठुकाई और मेरे पति को तो कैसा हुआ गुफा और संतरा मिल गया, और क्या चाहिए। खूब मजे किए करवा चौथ के दिन। आशा करती हूँ आप भी अपने पत्नी के गुफा का क्रिकेट का पिच बना दिया होगा, अगर वो भी करवा चौथ का व्रत की होगी तो। आज तो सभी औरतें हुस्न की परी लगती है।